नमस्कार मेरे प्यारे साथियों, आपका हमारे YouTube चैनल studies journey में स्वागत है। हमारे चैनल के सभी वीडियो पाने के लिए subscribe my YouTube channel and press the bell icon कि आपको हमारे वीडियो के सभी नोटिफिकेशन मिल सकें। Subscribe, share and like my YouTube channel studies journey. छोटी आंत। छोटी आंत होती क्या है? आज हम छोटी आंत और बड़ी आंत के बारे में इस वीडियो में बात करेंगे। aamasahay के बाद भोजन आंत में चला जाता है। दोस्तों, इससे पहले वाला वीडियो हमने aamasahay के बारे में था। उसके बाद आज के हमारे इस वीडियो में हम aamasahay के बाद भोजन हमारा छोटी आंत में चला जाता है। यहाँ पर भोजन लगभग लुगदी टाइप में रहता है, इसे काइन बोलते हैं। भोजन के अणुओं को काइन बोला जाता है। छोटी आंत की लंबाई लगभग छः मीटर होती है। छोटी आंत तीन भागों में बटी होती है। पहला भाग ग्रहणी, दूसरा भाग मध्यांत्र, तीसरा भाग शेषांत्र। छोटी आंत का ऊपरी भाग aamasahay से जुड़ा होता है, जिसे ग्रहणी कहते हैं। हमारी छोटी आंत होती है, उसका ऊपरी वाला भाग aamasahay के निचले वाले भाग से जुड़ा होता है, जिसे ग्रहणी कहते हैं। इसमें से अग्न्याशय रस और पित्तरस निकलता है। अग्न्याशय रस aamasahay, पित्तरस बाइल जूस अर्थात यह दोनों ग्रहणी से निकलते हैं। भोजन का पूर्ण पाचन तथा पदार्थों का अवशोषण छोटी आंत में होता है। जो हमारा भोजन था काइन, उसका पूरी तरीके से पाचन छोटी आंत में होता है। अगर आप सोच रहे हैं कि भोजन का पूर्ण पाचन aamasahay में हो जाता है तो ऐसा नहीं है। भोजन का पूर्ण पाचन तथा पदार्थों का अवशोषण छोटी आंत में होता है। यह लंबाई में सबसे बड़ी होती है। इसमें भी सबसे बड़ी शेषांत्र होती है। छोटी आंत के जो हमने तीन भाग पढ़े हैं उनमें भी सबसे बड़ी शेषांत्र होती है, जो लगभग 3.6 मीटर लंबी होती है। जैसे ही भोजन aamasahay से ग्रहणी में आता है, ग्रहणी की दीवार क्रमानुकंचनी गति करती है।
क्रमानुकंचनी गति का मतलब होता है छल्लेदार तरंगें प्रवाहित होती है, जिससे भोजन आगे बढ़ता है। भोजन को आगे बढ़ाने के लिए क्रमानुकंचनी गति होती है। जैसे कि दोस्तों आप जानते हैं कि कोई भी चीज़ को अगर हमें कोई भी पाइप में हम किसी भी चीज़ को आगे भेज रहे हैं तो उसके पीछे से धक्का लगाना ज़रूरी है। यह जो क्रमानुकंचनी गति होती है, यह वही काम करती है जिससे भोजन आगे बढ़ता है। पाचक रसों की भूमिका। छोटी आंत में जो पाचक रस निकलते हैं उनकी क्या भूमिका होती है? छोटी आंत में पहला रस है अग्न्याशयी रस, दूसरा है पित्त रस और तीसरा है आंतरीय रस। अग्न्याशयी रस अग्न्याशय ग्रंथि से निकलता है। यह अग्न्याशयी रस लगभग डेढ़ लीटर प्रतिदिन निकलता है। आमाशय की बाईं ओर होती है। अग्न्याशयी ग्रंथि कहाँ पर होती है? आमाशय की बाईं ओर होती है। अग्न्याशयी रस का पीएच मान 7.5 से 8.3 तक होता है, अर्थात यह मतलब क्षारीय स्वभाव का होता है सोडियम बाइकार्बोनेट के कारण। जो हमारा अग्न्याशयी रस है उसमें सोडियम बाइकार्बोनेट पाया जाता है। अग्न्याशयी रस को पूर्ण पाचक रस कहते हैं। पीएलसी का पाचन, पीएलसी का पाचन भी अग्न्याशय में होता है। जब हमारे शरीर के अग्न्याशयी अर्थात पेंक्रियाज ग्रंथि में इंसुलिन का पहुंचना कम हो जाता है तो रक्त में ग्लूकोज का स्तर बढ़ जाता है, जिसे मधुमेह शुगर रोग कहते हैं। अर्थात जब हमारे शरीर में अग्न्याशयी रस जो कि छोटी आंत के द्वारा निकलता है आमाशय से, में इंसुलिन का पहुंचना कम हो जाए तो रक्त में ग्लूकोज का स्तर बढ़ जाता है, जिसे मधुमेह का रोग कहते हैं। शुगर के मरीज के शरीर को भोजन से ऊर्जा बनाने में कठिनाई होती है। शुगर के जो मरीज होते हैं डायबिटीज के, उन्हें भोजन से ऊर्जा बनाने में कठिनाई होती है, तभी तो वह थोड़ी थोड़ी देर में भोजन खाते हैं, क्योंकि उनमें भोजन पचाने की प्रक्रिया पूर्ण रूप से नहीं हो पाती है। ये हमारा छोटी आंत खत्म हो गया है। अब हम बड़ी आंत के बारे में पढ़ेंगे। बड़ी आंत, इसमें कोई एंजाइम नहीं पाया जाता है, इसलिए यहाँ पाचन भी नहीं होता है। यहाँ केवल अवशिष्ट पदार्थों में से खनिज लवण व जल का अवशोषण किया जाता है।
छोटी आंत दोस्तों क्या होती है? होने में पतली होती है, बस इसकी लंबाई ज़्यादा होती है और बड़ी आंत चौड़ाई में ज़्यादा होती है और लंबाई में कम होती है। बड़ी आंत की लंबाई लगभग डेढ़ मीटर होती है। बड़ी आंत को तीन भागों में विभाजित किया गया है। बड़ी आंत का फर्स्ट भाग है सीकम, दूसरा है कोलन और तीसरा है मलाशय। तो हम पहले भाग के बारे में पढ़े सीकम क्या है। जहाँ छोटी आंत व बड़ी आंत मिलती है वहाँ सीकम होता है, अर्थात छोटी आंत और बड़ी आंत के मिलने का पॉइंट, बिंदु, जो जगह होती है उसे सीकम कहते हैं। सीकम में एक सीकम वाल्व होता है जो कि भोजन को बड़ी आंत से वापस छोटी आंत में जाने से रोकता है। यहाँ पर भी दोस्तों एक वाल्व है, आप इसे एक बटन टाइप कह सकते हो, वॉल्व, जिसकी माध्यम से छोटी आंत से भोजन बड़ी आंत में आ जाता है, उसके बाद वह वापस नहीं जा सकता है। यहाँ पर हमारी आहार नाल का अवशेषी भाग जमा होता है। जो भी हम भोजन ग्रहण करते हैं वो है यहीं पर जमा होता है। अपेंडिक्स, यहाँ पर हमारी आहार नाल का अवशेषी भाग जमा होता है। आपने सुना होगा अपेंडिक्स, इसका आजकल कोई काम नहीं है। यह अपेंडिक्स सेल्यूलोज के पाचन में काम आता है। सेल्यूलोज जो कि पेड़ पौधों की छाल में पाया जाता है। अपेंडिक्स के ऑपरेशन के बारे में आपने सुना भी होगा। उंडक शोध, कभी कभी यहाँ मल जमा हो जाता है जिसके कारण जीवाणु का संक्रमण बढ़ जाता है, फिर इसका ऑपरेशन किया जाता है, इसे काट कर निकाल दिया जाता है। हम यह सभी थ्री डी व्यू में देखेंगे चित्र सहित आगे आने वाले वीडियो में। कोलन, यह कुछ विटामिन और अमीनो अम्ल का संश्लेषण करता है, कोलन का कार्य। मलाशय, मलाशय रेक्टम, यह आहार नाल का अंतिम भाग होता है। मलाशय जो है यहाँ से मल, जो भी अवशिष्ट पदार्थ बच गए हैं सारा पोषण करने के बाद वह मलाशय में आ जाता है और मलाशय के द्वार से बाहर निकाल दिया जाता है। गुदा मार्ग बोला जाता है। मल का त्याग 150 से 200 ग्राम रोज लगभग। गंध, इसमें गंध कौन सी होती है? एमिन्स इंडोन प्लस केटोल की गंध होती है इसके अंदर। मल का रंग कैसा होता है? बिलीरुबिन, स्कर्टोबिन और यूरेबिनिन के जैसा।
कोलन में सहजीवों के रूप में कुछ जीवाणु रहते हैं। जब काइन के पोषक पदार्थों का पाचन या अवशोषण नहीं हो पाता है तब यह जीवाणु पोषक पदार्थों का किण्वन करते हैं, जिससे hydrogen plus carbon dioxide plus methane gas निकलती है, जो कि बदबूदार गैस होती है। इसी को दोस्तों पाद कहा जाता है हमारी भाषा में। कौन सी गैस होती है? हाइड्रोजन, कार्बन डाइऑक्साइड और मीथेन। जब काइन के पोषक पदार्थों का पाचन या अवशोषण नहीं किया जाता, अर्थात जो भोजन हमने ग्रहण किया है उस भोजन का, उस भोजन में से सारे पाचक तत्व जो कि हमारे शरीर को ऊर्जा प्रदान कर सकते हैं, वह सारे हमारे शरीर को प्राप्त होने के बाद जो अपशिष्ट पदार्थ बच जाते हैं वही जीवाणु किण्वन करते हैं और गैस बनती है और वही उसी के रूप में हम मल त्याग करते हैं। दोस्तों आज का वीडियो हमारा यहीं पर समाप्त होता है।